माइसेल्फ डॉक्टर मन्जू मीना असिस्टेंट प्रोफेसर इन केमेस्ट्री फ्रॉम गोर्मेंट कोलेज कोटा आज हम हिट्रोसाइक्ली कंपाउंट्स के अंतर पिरोल के गुण क्या है और एम इसकी रासाइनिक किर्याई क्या है उसकी बारे में अध्यन करेंगे प्रिवियस लेक्चर में हमने इसके बनाने की विधियां पिरोल के भोतिक गुण एम इसके शारे गुणों के बारे में देखाता सर प्रथम आज हम अमले गुणों के बारे में चर्चा करेंगे जो कि पिरोल के अंदर एक इमिनो हाइट्रोजन उपस्तित होता है जिसके कारण यह है एक दुर्बल अमल की भाती व्यवार करता है यदि पिरोल की किरिया किसी शार्य धातु हाइड्रोकसाइड के साथ करवाई जाए तो यह सोडियो पिरोल बनाता है इसी प्रकार से NaO-NS2 या सोडियो एथोकसाइड के साथ करिया करके यह सोडियो पिरोल बनाता है क्योंकि नाइट्रोजन और हाइट्रोजन में नाइट्रोजन की विदुतिरिंता अधिक होने के कारण बंद के इलेक्ट्रोण नाइट्रोजन की तरफ आ जाते हैं और nitrogen परमाणू निकल जाता है जिस कारण से इमाँ पर sodium या potassium जुड़ जाता है और sodium या potassium पिरोल यह बनाता है सेकिन है जब पिरोल की अभी किरिया methyl magnesium iodide के साथ करवाई जाती है तो इसका magnesium iodide लवन बनता है और साथ में क्या निकलती है methane gas यहाँ पर भी हम देखें कि nitrogen और hydrogen के बीच में जो बन्द है वह है nitrogen की विद्धित रिंता अधिक होने के कारण nitrogen की तरफ electron आ जाते हैं और nitrogen पर क्या जाएगा एक आकि electron यूग माने के कारण यहाँ पर minus चार जाएगा यह है CS3MGI methyl magnesium iodide से क्रिया करेगा तो magnesium और carbon में carbon की विद्धित रिंता अधिक है इसलिए बंद carbon की तरफ तूटेगा इस कारण से carbon पर कौन सा आवेस आजाएगा minus और magnesium पर plus आवेस आजाता है इसी कारण से magnesium nitrogen के साथ बंद बना लेता है और इसका लवण बनाता है और साथ में क्या निकलती है यहाँ पर methane gas निकलती है अब यह जो बना है हमारा magnesium iodide लवण यह यदि methane iodide या RCOCl के साथ क्रिया करें तो क्या बनेगा क्रमस है इससे तो क्या बनेगा एन एलकिल विद्पन बनेगा जो की गरम करने पर 2 एलकिल विद्पन में convert हो जाता है इसी प्रकार से यदि हम इसकी RCOCl के साथ क्रिया करवाएं तो पहले एन एलकिल एन एसल विद्पन बनेगा और जो की हीट करने पर 2 एसल विद्पन में बदल जाएगा इस प्रकार से यह अभी क्या दरसाती की है कि इसमें पिरोल के अंतर अमल्य गुण उपस्तित होते हैं इसी कारण से यह अभी क्रिया संपन होती है थर्ड हम देखें कि यदि पिरोल की किरिया किसे करवाए जाए फैनिल लीथियम से तो क्या बनेगा एन लीथियम पिरोल और साथ में बेंजिन बनती है यहाँ पर भी हम देखें कि नाइट्रोजन और हैट्रोजन का बंद तूटेगा और इधर की तरफ फैनिल लीथियम मे के साथ हाइट्रोजन परमानु जुड़कर प्रेंजिन बनाते हैं पिरोल का अमलिय गुण निम लिखी तत्यों के आधार पर भी समझाया जा सकता है पिरोल में नाइट्रोजन परमानु पर एका की इलेक्ट्रोन युग्म के एरोमेटिक सटक में मिल जाने के कारण यह इलेक नाइट्रोजन परमानु की और अधिक मजबूती से बंदे रहते हैं फल सरू हाइट्रोजन परमानु प्रोटोन के रूप में निस्कासित हो जाता है पिरोल से पिरोल रिनायन बन जाने की पश्यात इसका अनुनात द्वारा इस्थाई करण हो जाता है जैसे कि हम यहां द चार्ज आ जाता है यह एका की इलेक्ट्रोन वल्य की तरफ जाएगा तो यहां बंद बन जाता है और यहां पर बंद टूटेगा यहां बंद बनावा दखाई दे रहा है और यहां पर क्या एका की इलेक्ट्रोन युगमा जाएंगे फिर यह एका की इलेक्ट्रोन यहां ब साथ है जिस कारण से यहां इसाव हो जाता और यही कारण है कि यह अमल्य गुर्फण प्रदर्सित करता है भाग करेंगे ımız देखेंगे electronics ने प्रतिस्थापन अभी किर्याएं कि प्र मेंОर्प्वार अभी ऑस्था प्रति advocate कों के प्रति आगे हम् फियूरेन थायोफीन बैंजीन पिरीरीन की तुल्ना में सबसे अधिक किर्यासील है पिरोल की यह सक्रेता फिनोल तथा ऐरोमेटिक एमिन के समान होती है पिरोल बैंजीन की तुल्ना में इलेक्ट्रोंस नहीं के प्रती अधिक किर्यासील ता पिरोल वले में उपस्थित पर माणूं पर अधिक या उच पाई इलेक्ट्रोन गहनत्र के कारण होती है पिरोल में इलेक्ट्रोन नहीं प्रती स्थापन अभी किर्याएं अधिक आंस्ते टू या फाइव पर संपन होती है यदि इस्तिती टू पहले से भरी हुई हो तो अभी किरिया थार्ड पोजिशन पर संपन होती है इस्तिती थार्ड की तुल्ला में इस्तिती सेकिंड पर इलेक्ट्रोन नहीं प्रती स्थापन इसलिए संपन होता है क्योंकि इस इस्तिती में इस्तिती सेकिंड में क्या होता है कि जब हम देखें नंबरिंग हमने पहले देखी चुकेंगी सबसे पहले अभी करें हो तो किस प्रकार से होगी जो यह डबल वोंड है यहां टूटे नंबर वन टू की तरफ तो यहां क्या जाएगा जो इलेक्ट्रोंस नहीं अभी करमक है वो सेकंड नंबर की पोजिशन पर जूट जाएगा और फिर यहां पर प्लस चार्ज आजाएगा जो कि इस्तिती तू पर यदि इलेक्ट्रोंस नहीं प्रतिस्थापन होता है तो बनावा जो पोजिटिव है वो है क्या होगा तीन अनुनादी सनरचनाओं की द्वारा इस्ताई हो जाएगा लेकिन यदि पोजिशन नंबर थ्री पर इलेक्ट्रोंस नहीं प्रतिस्थापन अभी होगा यदि इस्थिति टू भरी वह यह पहले से तो थ्री पर इलेक्ट्रोंस नहीं प्रतिस्थापन अभिग्रियाएं संपन होगी लेकिन हम देखें कि हैलो नियम आयन जैसे ही सक्रिय इलेक्ट्रोंस इसकी चारों इस्थितियों को ही प्रतिस्थापित कर देते हैं और पिरोल में विभिन इलेक्ट्रोंस नहीं प्रतिस्थापन अभिग्रियाएं नियम प्रकार से हैं सबसे पहले हम देखेंगे हेलोजेनी करण अभिकरिया हैं हेलोजेनी करण अभिकरियाओं में S-O-2, C-L-2, सल्फिलर क्लोराइड के द्वारा क्लोरिनी करण B-R-2, CS-3-OH के साथ ब्रोमिनी करण I-2, जलिये NaOH के द्वारा आयोडिनी करण अभिकरियाओं सम्पन होती है सबसे पहले हम देखें क्लोरिनी करण इसमें पिरोल सर्फिलर क्लोराइड के दो मोलिकुल के साथ क्रिया करके 2,5-डाइ-क्लोरो पिरोल विद्पन बनाता है इसी प्रकार से पिरोल S2Cl2 सल्फर मोनोक्लोराइड के साथ क्रिया करके 2,3,4,5-डाइ-क्लोरो पिरोल बनाता है अब यदि पिरोल का ब्रोमिनी करण अल्कुल की प्रजेंस में किया जाए तो 2,3,4,5-डाइ-क्लोरो पिरोल विद्पन बनाता है इसी प्रकार से आयोडीनी करण I2 plus NaOH के साथ या KI और H2O के साथ करवाया जाए तो 2,3,4,5-डाइ-क्लोरो पिरोल प्राप्त होता है इस प्रकार से इसकी हेलोजेनी करण अभिक्राएं संपन होती है नाइट्री करण एसी टिल नाइट्रेट या सांडर HNO3 या एसी टिक एन हाइड्रेट के द्वारा नाइट्री करण कराने पर 2 नाइट्रो पिरोल बनता है यहां हम देखें कि नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में नाइट्रोजन की विद्वत्रेटा ऑक्सीजन से कम होती है इस कारण से बन किसकी तरफ तूटेगा ऑक्सीजन की तरफ तो और यहां पर इस्तिती 2 पे तूटेगा तो यहाँ NO2 जूर जाएगा और साथ में SET कामल बहार निकल जाएगा इस प्रकार से नाइटरी करण अभिकरिया संपन होती है और हमें क्या प्राप्त होता है? 2 नाइटरो पिरोल नेक्स्ट हम देखें सलफोनी करण अभिकरिया पिरीडीन की उपस्तिती में सलफर ट्राई आक्साइड से अभिकरिया कर पिरोल टू सलफोनी कमल बनाता है यहाँ बंद सलफर से ओक्सिजन की तरफ तूटेगा इस कारण से पिरोल टू सलफोनी कमल बनता है पिरोल की उच्छ सक्रेता के कारण प्रबल अमलिय माध्यम में पिरोल अनुका भावली करण हो जाता है अता है नायट्री करण वैसलफीली करण में विसेस अभी कर्मक जैसे एसिटिल, नायट्रीट, एम, एसो थ्री और प्रिडिन आधी काम में लेते हैं नायक्स्ट है फ्रीडिल, क्राफ्ट, अभी करिया इसके अंतरगा सबसे पहले हम देखेंगे एसिटली करण यह करिया मंद उत्परिरग जैसे बी एफ 3, SN, SN, CL4 की उपस्तेती में संपन होती है क्योंकि एलुमीनियम क्लोराइड के द्वारा पिरोल का क्या हो जाता है बहुली करण तो हम पिरोल की अभी किरियाएं, CS3, CL, SN, CL4 या एसिटिक एन हैड्राइड की BF3 की प्रजेंस में कराएं तो टू एसिटिल पिरोल प्राप्त होता है अब यदि हम इसी अभी किरियाओं को एल, CL3 की प्रजेंस में कराएं तो सबसे पहले 2 एसिटिल पिरोल प्राप्त होगा उसके बाद में 2 और 5 डाइसिटिल पिरोल प्राप्त होता है क्योंकि एल, CL3 की प्रजेंस में पिरोल का भौली करण हो जाता है नेक्स्ट देखेंगे अलकिली करण फ्रिडेल क्राफ्ट अब इक रिया अलकिली करण भी Alcl3 की प्रजंस में मैथिल क्लोरैड के साथ करवाय जाए तो पिरोल का भावली करण होता है यहां हम देखें कि NH में नैट्रोजिन के तरफ मुन तूटे तो यहाँ CH3 परमाणु जूरजाता है फिर बंध के इलेक्ट्डौन यहाँ आई यहाँ पर यह वन शिफ्टो और यहाँ टूटे तो यहाँ पर CH3 परमाणु जूरजाएगा इस प्रकार से फिर यह यह हायट्रोजन परमाणू यहां शिफ्टोगत यहां डबल बॉंड यहां डबल बॉंड आ जाएगा और यहां पर वापस से एका की लेक्टों यूग माजएगा फिर यदि यह LCL3 और CH3CL के प्रेजन्स में क्रिया करवाए जाए तो इस प्रकार से इसके सारी ही पोजिशनों पर क्या हो जाता है है LCL कराएं तो क्या बनता है हमें 1 2 2 3 4 5 है जा मैधिल पिरोलियन धनायन हमें राप्त होता है नेक्स्ट हम देखें एन- एसिटाइल इमीडाजोल से पिरोल की अभी किरिया है एन- एसिटाइल इमीडाजोल यहां पर बंद कैसी तूटेगा नाइट्रोजन की तरह तो अभी किरिया की द्वारा सी डबल बॉन ओ सी एस्त्री जूर जाएगा और एच जूर जाएगा तो क्या प्राप्त होगा हमें एन एसी टाइल पिरोल और साथ में इमीडा जोल अब हम इसकी देखें यूगमन अभी किरिया या कपलिंग रियक्षन बैंजीन की तु सोडियम एसीटेट की उपस्तिति में बैंजीन डाइजूनियम ध्री व्हूराइड के सा यूगमन अभी किरिया प्रद्धेस्थ करता है फीरोल में सोडियम एसीटेट और अजयो रन्जक कम नाम किया प्रसर जाएगया और यहां पोजिशन किसपे हो अभी अभी करिया टू पर तो एन ही बन जाएगा एजो रंजक जिसका नाम क्या है टू फैनिल एजो पिरोल फिर वापस से इसकी किरिया बेंजीन डाइ एजुनियम क्लोराइड के साथ कराएं तो फाइफ पोजिसन पर जुड़ेगा तो क्या प्रोडक्ट बनेगा टू फाइव ड फैनिल एजो पिरोल जो की एक एजो रंजक है नेक्स्ट हम देखें इसकी अभी करिया अमोनियम कार्बोनेट के साथ तो अमोनियम कार्बोनेट के साथ करिया करके क्या बनाएगा पिरोल टू अमोनियम कार्बोक्सलेट यहां पर बन यहां से इस प्रकार से तूटेगा क्य साथ में ammonium hydroxide भार निकल जाएगी अब है फॉर्मिली करण में सर प्रथम देखेंगे काटरमार अभीक्रिया यह अभीक्रिया है एचेंसी एन हैट्रोजन साइनेट वे एसल के साथ पिरोल की अभीक्रिया से टू फॉर्मिल पिरोल प्राप्त होता है सरप्रतम scl और sn की किरिया होती है जिसमें cl के तरफ बंड टूटेगा यहां पर c से n के तरफ टूटेगा तो क्या होगा यहां double bond हो जाएगा और carbon पर क्या विसा चाहिए का plus तो plus पर क्या जुड़ जाएगा CL और N पर क्या जुड़ जाएगा H अब यह वाला बन क्लोराइड के तरफ तूटेगा तो number two position पर क्या जुड़ जाएगा CS double bond NH अब इसकी होस के साथ क्या करवाए जाए तो यहां से NS3 बहार निकल जाएगा और यहां क्या जाएगा ketonic समुट क्या वनेगा two formula पिरोल इस प्रकार से गाटरमाना भी क्या इसकी संपन होती है दूसरी हम देखें फॉर्मिली करण में विल्समेयर होक अभी क्या पिरोल की क्या यदि हम यहां पर करवाए जाए जिसमें नाइट्रोजन two alkyls हमों के द्वारा जुड़ा हुआ हुआ है और POCl3 की प्रजेंस में करवाई जाए तो यहां पर भी क्या प्राप्त होगा प्लीजेंस, सिम्ट अभी क्या, पार्कीन, बैंजोईन प्रकार का संगनन तथा बैंजिलिक, अमल का पुर्णन रिन्यास आधी अभी क्या हैं संपन होती है इनके द्वारा नेक्स्ट हम देखेंगे राइमर टीमा नभी क्या, एम वले का विस्तार अभी क्या, इसमें क्या होगा पिरोल है CHCl3 और केवज के साथ क्या करके टू फॉर्मिल पिरोल एम 3 क्लोरो पिरीडिन बनाता है तो यह किस प्रकार से बनता है वो हम इसकी क्या विदी के द्वारा समझ सकते हैं सबसे पहले हम देखें क्लोरो फॉल यह बन से यहां टूटेगा और यहां से यहां टूटेगा के वेज की प्रजर्स में तो हमें क्या मिल जाएगी डाइकलोरोकारबीन साथ में केसियल और एस्टो भी बनते हैं अब यह डाइकलोरोकारबीन पिरोल के साथ अब इक्रिया किस प्रकार से करती है वो हम देखें यहां से बंद टूटेगा तो यहां क्या जुट जाएगा जो क्लोरोकारबीन है जुट जाएगी और यहां पर प्लस चार्ज जाएगा वापस ही हाइटरोजन यहां बंद बनाएगा और हैचायन निकल जाएगा जो की यहां पर माइनस आवेस प्याएगा जुट जाएगा फिर 2KOH की प्रेजेंस में अभी क्रिया कर जाएगा तो CLCL को OH IN प्रतिस्था पित कर देते हैं और यहां से एक वाटर मोली को निकल जाएगा और हमें क्या प्राप्त हो जाएगा टू-फॉर्मिल पिरोल इस प्रकार से इसका फॉर्मिली करन होता है अब यदि इसकी अभी क्रिया समाज बंद विखन के द्वारा हो तो वाले का विस्ता इस प्रकार से होता है यहां से यह तूटेगा तो यह इसके साथ बंद इस प्रकार से बना लेगा नैक्स्ट में हाइट्रोजन का बंद तो इस प्रकार से हमें क्या प्राप्त होगी इस प्रकार से यहां पर वल्य का विस्तार होता है नेक्स्ट हम देखें इसकी कार्बोक्स लीकरण अभी किरिया तो कार्बोक्स लीकरण अभी किरिया में क्या होगा इसमें फर्स्ट है राइमर टीमान अभी किरिया पिरोल CCL4 और KVH के साथ क्रिया करके पिरोल 2 कार्वोक्सलिक अमल बनाता है इसी प्रकार से कॉल्वी स्मिट अभिक्रिया CO2 की प्रजैंस में 120 डिग्री सेंटिगेर पे संपन होती है और ये भी क्या बनाता है पिरोल 2 कार्वोक्सलिक अमल Thank you